अस्सलाम I am Rukshinda Najmi, you are watching Rukh Najmi channel. Welcome back. सबसे पहले फ्रंट और बैक के शोल्डर को बराबर रखते हुए पीछे के गले की कटिंग के लिए आधा इंच शोल्डर से गैप देंगे और तीन इंच गहरा गोलाई में पीछे के गले की कटिंग करेंगे। फ्रंट और बैक के शोल्डर दोनों को मिलाकर सिलाई लगा लेंगे। पीछे के गले के लिए तिरछी पट्टी उरे पट्टी निकालेंगे, जिसे तिरछी पट्टी भी कहते हैं। तिरछी पट्टी इस तरह निकाली जाती है कि एक चकोर रुमाल की तरह का टुकड़ा लेकर उसका एक कोना दूसरे कोने से मिलाकर ट्रायंगल बना लें और एक इंच की उरे पट्टी की कटिंग कर लें। आप अपनी मर्ज़ी से गले को छोटा या बड़ा रख सकते हैं। ये पट्टी को गले पर रखकर आराम आराम से सिलाई लगाएं ताकि कोई खिंचाव पैदा ना हो और साइड की फिटिंग के जो निशान कटिंग के वक्त लगाए थे उन्हीं निशानों को फॉलो करते हुए सिलाई लगा लेंगे फिटिंग की। के पास सिलाई लाकर सुई को कपड़े के अंदर रोकेंगे और पलटकर दोबारा चलाएंगे ताकि पक्का हो जाए। टेप पट्टी जो एक्स्ट्रा थी उसको कटिंग करके अंदर की तरफ मोड़ेंगे और आहिस्ता आहिस्ता आराम आराम से सिलाई लगाएंगे गले की। इसको हमने प्रेस करके पिन लगाकर सेट कर लिया है पहले ही। पट्टी के दूसरी तरफ आकर भी इसके एक्स्ट्रा पट्टी की कटिंग करेंगे, उसको अंदर मोड़ेंगे और सिलाई कंप्लीट कर लेंगे गले की। अभी तक मेरी वीडियो अच्छी लग रही है आपको तो लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। आस्तीन को डबल फोल्ड करके उसकी मोहरी पर सिलाई लगाएंगे और आस्तीन की फिटिंग के निशान पर सिलाई लगाएंगे। इस कमीज़ पे गोल गला बनाने की वीडियो पहले ही मेरे चैनल पर मौजूद है, मैं आई बटन में यहाँ ऊपर दे दूँगी, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। कमीज़ के आर्म होल की सिलाई और आस्तीन की सिलाई को मिलाकर आराम आराम से सिलाई लगानी है और आस्तीन को कमीज़ के साथ ज्वाइन कर लेंगे। कमीज़ के आर्म होल की सिलाई को तिरछा मोड़कर और आस्तीन की सिलाई को भी तिरछा मोड़कर सिलाई लगा लेंगे ताकि कमीज़ में कोई कपड़ा जमा ना हो और कोई नम ना आए, कोई झोल ना आए।
बेल बटन को प्रेस करके ऑल पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको मेरी तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। अब बारी आती है दामन पर बॉर्डर अटैच करने की। बॉर्डर को अच्छी तरह से दोनों किनारे प्रेस कर दिए हैं और पीछे के दामन और आगे के दामन को सेट कर लिया है। बॉर्डर को भी सीधा रखना है और कमीज़ को भी सीधा रखकर एक सिलाई लगानी है, मतलब कि सीधी तरफ सिलाई लगानी है। कमीज़ को बॉर्डर के ऊपर रखकर प्रेस लगाकर पिन कर लिया है। इसके ऊपर सिलाई लगाएगी। मेरे तरीके को फॉलो करेंगे तो पीछे से भी कोई धागे नहीं निकलेंगे और बहुत नफासत के साथ बॉर्डर अटैच हो जाएगा। इसके आगे और पीछे दोनों तरफ से फिनिशिंग आएगी जो आपके सामने है। कमीज़ की कटिंग की वीडियो अपलोड है, यहाँ ऊपर आई बटन में दे देंगे, आप इस पर क्लिक करके देख सकते हैं। चारों चौकों को यहाँ पर बराबर करके चेक कर लिया है। अब चौक की पहली सिलाई बिल्कुल किनारे किनारे लगानी है। हिप के पास आकर सुई को रोकना है कपड़े में और फिर दूसरी तरफ पलटकर किनारे किनारे सिलाई लगाएंगे। चौक को डबल फोल्ड करेंगे और इसकी चौक की दूसरी सिलाई लगाएंगे। हिप की फिटिंग के पास आकर सुई को फिर से कपड़े में अंदर ही रोकेंगे और दूसरी तरफ पलट कर सिलाई लगाएंगे बिल्कुल साथ साथ चौक के। वीडियो को पूरा देखा करें ताकि कोई भी पॉइंट जो मैं बताऊं तो आपसे मिस ना हो। कोई पॉइंट समझ में ना आए तो कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में और फैमिली मेम्बर्स में शेयर कीजिए ताकि मेरी भी हौसला अफजाई हो। चारों चौकों की डबल सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। अब चलते हैं दामन पर। दामन को डबल फोल्ड करके एक सिलाई लगानी है। चौक की तरह ही दामन पर भी एक और सिलाई लगानी है किनारे किनारे, यानी दो सिलाइयाँ लगानी हैं दामन पर। राउंड नेक और कमीज़ की कटिंग की वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे मौजूद है, आप मेरे चैनल का विज़िट कीजिए, वहाँ पर आपको मिल जाएगी। दामन की सिलाई कंप्लीट होने के साथ साथ ही कमीज़ की फ़िटिंग और सिलाई भी कंप्लीट हो चुकी है। कमीज़ हमारी तैयार हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गला कितनी नफासत से और सफाई से बना है। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। मिलते हैं किसी और वीडियो में। दुआओं में याद रखिएगा। इसके साथ ही अल्लाह हाफिज़।